कि यह दोस्तो आज की क्वेडियों हम लोकुर्ण बात करने वाले है स्केंदेंग के बारे में ज générा दोस्तों लास्ट विडियो में हमने बात किया था सक्रेंग के अंदर आने वाले कॉंटेंट वारे मे जिनुक्न में बात करेंगे कि लेक कि लुbang इस तरिका से यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपिया सब्सक्राइब कर ले सब्सक्राइब करने के लिए लाल रंग का इस बटन पे क्लिक करे और इस बेल आइकॉन पर भी इस से आपको आने वाले हर वीडियो का अप्टेट मिल जाएगा दोस्तों जैसे कि मैंने आपको स्कैनिंग के एक अफ़रा डिपनेशन दिया था कि स्कैनिंग जो दोस्तों एक मैताड होता है इतिकल हाकिंग में ये दिखने के लिए कि सिस्टम का क्या कंडिशन है सिस्टम के कौन कौन सा पार्ट आपन है में और चीज़गा वब know बताया कि दोस्तो चेक के जाता कि परफॉं Gibson की सिस्टम नभी रवे और hen व्यफी का है आप तो दोस्तो मैंने आपको कुछ मैंतलोजिस्ट के बारे बताया था कि जिसमें कवर करने वाले चेक फोर सिस्टम लाइब है या नहीं चेक फोर पॉर्ट स्केनिंग बैयोड स्केनिंग बैनर स्केनिंग वेनबिलेटीज रौदर नीटवर्ग्स एंड प्रिपर प्रॉक्सी ए एक सब्सक्राइब है आपका यह कुछ पर्सन यह कोई भी है जो टागेड है वह लाइब है कि नहीं इस मैठट के जी आप पता कर सकते हो कि वह जो आईपी है जो भी एड्रेस आपको उसका मिला है जो भी इसका अथेंटिकेशन आपके पास है उसके जरीए वह पर्सन सो दोस्तों अगर आपको उस सिस्टम का आईपी पता लाइक में आईपी लेता हो ली यह में कि लेता हूं और बहुत सारे आपका टूल्स टेकनिक्स है जिसके जरीए आप यह चेक कर सकते हो जो टागेड है वह उस्शन आईपी पर लाइव है याने वह उसके लिए जो आपको टार्गेट उसका आइप अगर अपको वहां सर्फटाइब मिलता है तो वह सिस्टम लाइब है अदरवाइज और यह बहुत सारे मैटेद हैं जिसके जड़ी है आप स्कैनिंग कर सकते हो कि सिस्टम लाइब है या नहीं यह नहीं कर सकते तो उसके लिए आपको जो स्कानिंग कर सकते है उसके बाद दूस्त निकल का आता है वह पिंग स्वाप का जिसके जरी है आप एक रेंज पर लाइक आपको पता नहीं है कि उस सिस्टम का क्या आइप है नहीं है और आपको आइपड के het नहीं है अगर आपको आपे के बारे नहीं पता तो मेरे चैनल पर आप के बारे में देख सकते हैं हो बेटर आपको अंडरेस्टेन्ग हो कि इस रेंज के IP में कौन कौन सा सिस्टम अटे टाम लाइव है या नहीं जो जो सिस्टम लाइव होगा वह आपको पता चल जाएगा कि यह सिस्टम लाइव है यह माइप नहीं है और उसके साथ गर उसके माक अधस कौन सा यूज हो रहा है और उसके साथ अगर आप चाहो कनेक्टिविटेश करना मेभी यूज आप नेट्मक से किसी भी तरह का चो भी आप डिर्क्लिक कर सकते हो पिंग सो आप टूल्स के मदद से उसके बाद यो दूस्तों निकल करके आता है वह था आई-प आई-पी स्कैनर टूस का जो कि आपका लाइप पोर्ट में यह यह काम करता है यह जनली दोस्तों रन करता है आपका लिनिक्स आम मैक के लिए ज्यादा तर लोग इसका यूज करते है इस पर दोस्तों आप पूरा का पूरा स्टार्टिंग का रेंज डाल दो लाइक मैं डा लाइक था और कितने मिनिट पहले था इवेन वो कौन कौन सा आपरिंग सिस्टम यूज कर रहा है वो सारा कुछ भी आप इससे पता कर सकते हो कि सिस्टम का करेंट जो लोकेशन से रहा है वो किस सरीका से है तो दोस्तों पिंक स्वीप में जो कुछ सॉफ्टर जनली यूज जोते हैं पिंक स्वाप एक सॉफ्टर अल्री है अगर आपको अधर सिफ्टर यूज कर रही है नहीं कर रही है सारा कुछ तो आप इसके जरी है पता कर सकते हो इससे मैं आने हो लग्म वीडियो पर आपको डिस्क्राइब प्राक्टिकल के साथ भी दिखा दूंगा तो इन नहीं है यह आप इसके जरी पता कर सकते हो इसके बाद दोस्तों निकल कर क्या आता है वह आपका चेक फो ऑपेंड पोर्ट की जो भी सिस्टम आपने फाइंड किया है कि आपको फाइंड करना है कि उसमें कौन-कौन सा पोर्ट लाइव है विकॉस तब तक आप यह नहीं प पता कर लेते हैं कि सिस्टम का लाइव कंडिशन क्या है और पोर्ट कौन-कौन-कौन-सा उसमें है या नहीं है तो इसके लिए जो आपका वे होता है उसके जो इसके जिसके हैं जो क्या होता है कि मैं को भेजूंगा वहां सा आप उसे चेक करोगे यह फिर मिजे प्रविट हो सकता है तो इसके जरीए आप पता कर सकते हो तो मैं एक एक ग्जम्पल के तौर पर लेता हूं लाइक मेरा आप यह पी है टेन डॉट जिरो डॉट टू डॉट वन और बीच मेरा जो आएस पी भी है वह दोनों को बीच पर कॉम्निकेशन कराता है तो इसे वह थ्री वे हैंड से बोलते है तो दोस्तों थ्री वे हैंड से एक मेठड के जरीए है आप चेक कर सकते हो कि क्या कौन सा पॉर्ट ऑपेन है नहीं है क्लाइंट सर्वर जो भी इसका सर्वर एक से जो भी है जिसे वह रिक्वेस्ट ले रहा है या ले रिए एक्सवर जैड कोई भी है तो कैसे हो रहा है एक से लिए तो इसके लिए दोस्तों जो आप टूल्स यूज कर सकते हो मैठड को पता करने के लिए कि पोर्ट का क्या कंडिशन आता है वह दोस्तों यह बताता है कि आई-पी कौन सा रेंज पर यूजर में भी व लिए और इसमें मैठलोजिस के जरी भी पता किया जाता है तो दोस्तों इसके लिए आप कुछ ज्यादा करना नहीं पड़ता है आप टूस बहुत सारा है आप उसके यूज कर सकते हो लाइक टीपी कस्टम पैकेट बिल्डर एक सौफ्टर होता है जिसमें अगर आप चीज सकते हो तो उसके जरी आप जैसे इसमें कुछ भी डालो गए तो आपको जो भी उसका पूरा पूरा इंफ्रमेशन में इसका मैक अड्रेस क्या है उसका कौन को सा पूर्ट लाइव है नहीं है एक सेक्टर सारा कुछ आपको पता चल जाएगा इसी तरह दोस्तों आप आप यूज चरनल बिडियो को देख सकते हो बीक होता है इससे पता कर सकते हो कि इसका क्या-क यूज य जो टूस है इसमें आप आप यूजियर्स करेंद्र जालते हो जो system लाइव है और रॉन करते हो तो आपमडिका को पता जल जाएगा कि ja क्या क्या कंडिशन है system का क्या पोट आन है नहीं है एक सेक्टर सारा कुछ आप इसके जरीए पता कर सकते हो इस टूल के जरीए उसके बाद दोस्तों इसमें आपका नेस्ट टूल निकल आता है जो आपको जनलेलिक काले लिनिक्स या बैक्ट्रा का गुर्ण आप यूज़ करते हो तो होता है एक टूल से ज कौन सा पॉर्ट लाइव नहीं है और उसका क्या करेंट कंडिशन है उसके बाद दोस्तों नेक्स निकल के आता है इसी में आपका जो टूल्स है कुछ कॉमन में जनले जो यूज़ होता है मैं सो का कुछ की नाम बता देता हूँ आपको लाइक है आई से पी पिंग आक्स इ जरी है आप उसफे एक्से रह सकते हो दोस्तों स्कैनिंग जो टेक्निक्स है वह आपका डिफट डिफेंट डिफेंट वे पे होता है मैं करूं करो बात करो एकश्व कुछ तो उसमें यह को ता है ओ तो दोस्तो सब्सक्र, उपने लिग पने जरिए कर सकते हो आप इसे अ आ में जोवाब कर दीजेगा कौन्सто निकल करक्ते हो वो होता का स्कैनिंग यहां डैस यह मेठेड होता है यह की करते है इस के जरी हम लोगों यह पता करते है कि कौन सा आएपी और कौन से लैंगवेज कौन कौन सा वे से वह आई-पी यूज होक्ए ऑटकर तक या है कि जो भी आपका टागेट उसके तक पहुंच रहा है कि इस पता करते हैं कि किस किस से मैं उस तक पहुंच सकता हूं लाइक में इंटरनेट के तुरु जा सकता हूँ आप ने आपने IP ड्रेस को चेंज करके या किसी तरह का प्रोक्सी सर्वर यूज करके मैं अपने जो भी टागेडरों तक पहुंच सकता हूं तो इस मैतड़ के जरी यह सारा कुछ करना पॉसिबल होता है यह मैतड़ जब आप यूज करते हो तो कभी भी आपका औरिनल म ग्रेमेट एक शॉफ्टवेर है जिसके जरी आप इस तरह का मैथड को ले सकते हो उसकी बाद दोस्तों का आपका बैनर का दोस्तों यह जो मैथड होता यह आपका सिट के जाता है कि किस तरह का message उसको दिया जाएगा जो भी आपका target है operating system जो भी आपका remotely target का जैसे access करते हो तो किस तरह का message उसको दिया जा लाएक यह two type को होता है active banner and passive banner एक्टिव बैनर में क्या होता है कि remote आपका जो भी आपका operating system है वो directly connect कर लेता है आपना target के साथ और passive में क्या होता है कि यह किसी तरह का sniffing या किसी तरह का बीच में कोई mediator रखके connectivity establish करता है तो जो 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 प्रोफेशनल hackers attackers होते हैं वो always passive का use करते क्योंकि उससे उनका real data कभी victim के पास नहीं पहुंचता है कोने के बाद जो आप सुनते कुछ ने target करके या investigation करके पता कर ले गया कि वो hacker था या किस तरह का method एक्सेक्टर जो भी यूज किया तो उसे वो बच पाते हैं तो यह operating system का दूस्तों पूरा का information and also पूरा का method जो आप यूज किया है सारा वो सारा कुछ इसमें आता है और पूरा का यह ब्रेडिंग के कुछ टूल से लाइक है IP servers, net craft यह सब टूल से अगर आप यह तूल को यूज करते हो डालो गे तो आप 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 पता चल जाएगा कि वो किस तरह का server ची उस कर रहा है किस तरह का तो दोस्तों आपका किसे बितरों का कोई question हो या किसे बितरों को सुझावा हो तो प्लीज से मेरे comment पर लिख दिजेगा मैं आपको उसका job दे दूँगा दोस्तों इसे वीडियो का आपका part 3rd आएगा जिसके मैं आज scanning method के बारे में बात करूंगा तो दोस्तों आपका पर पड़ के इतले को सस्क्राइब करना मध बुलिएुगू